Mahakal Lok के लोकार्पण को लेकर सुरक्षा के भी सख्त इंतजाम किए गए हैं। बड़ी संख्या में जवानों की तैनाती तो ड्रोन की निगरानी भी है।
जब खुद PM Modi लोकार्पण करने के लिए आ रहे हैं तो जाहिर सी बात है इंतजामात भी बड़े होंगे, क्योंकि आयोजन भी बहुत बड़ा है। कई सांस्कृतिक कार्यक्रम यहां पर होने जा रहे हैं इस लोकार्पण के मौके पर। सबसे पहले हम बात करें, जब PM Modi की मूवमेंट हो रही है तो सुरक्षा की दृष्टि से हम बात कर लेते हैं। सुरक्षा की दृष्टि से चप्पे-चप्पे पर सुरक्षाकर्मी तैनात किए गए हैं। पूरे इलाके को बैरिकेड से पाट दिया गया है एक तरीके से। तगड़े सुरक्षा इंतजामात हैं कि परिंदा भी पर ना मार सके। लगातार पूरे इलाके की ड्रोन से निगरानी की जा रही है। एक और खास बात हम आपको बता दें कि बिना परमिशन किसी भी किस्म के इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स लाने यहां पर अलाउड नहीं है। ड्रोन्स की यहां पर पाबंदी लगा दी गई है। इसके अलावा बम स्क्वाड, डॉग स्क्वाड भी पूरी तरह से मुस्तैद हैं।
प्रधानमंत्री मोदी Ujjain में करीब तीन घंटे तक रहेंगे। प्रधानमंत्री मोदी शाम छह बजे Mahakal Lok का लोकार्पण करेंगे। शाम छह बजकर बीस मिनट पर वो यहां नंदी द्वार से लेकर मानसरोवर तक का अवलोकन करेंगे। शाम सात बजकर दस मिनट पर रिवर साइड जाएंगे, जहां पांच मिनट का लेजर शो होगा। फिर मंच पर पहुंचेंगे। इसके बाद प्रधानमंत्री मोदी का संबोधन होगा। इस विशेष अवसर पर उनका महाकाल दर्शन और पूजा का कार्यक्रम भी है।